तो इन यह जुज़ आँ है आगे इसलाम अलेकूम एन वलक्म टू आए चैनल उमीद करते हों के तमाम लोग बिलकुल ठीक ठाक होंगे और साथ लाइब को एचिए कर रहे होंगे तो आज की रेसिपी है वो है डेट केक की रेसिपी जो के बहुत एजी तुमेट है और सॉफ्ट है और खाने में बहुत अश्य लगता है बहुत हल्दी केक है सब को बहुत पसंद आएगा तो चलते हैं इंग्रीडिन्स की तरह सबसे पहले डेट चाहिए वन कप इसकी मैंने निकाले पाफिट में निकाल के इसको अच्छे से दोग यहां पे रखा हुआ है और वन पाफ फो काप और चाहिए हाफ कप शूगर bagus यह एक HAS दो इनको रूमटर प्रिजु प्रिश्डिकर चाहिए चाहिए झाल एक पर रिज्श kiedy है हसकोल निकाल ल вый democrats नहें अपर प्रेस्ट्रीज जाने केची ये कटिंथनगे में व 15 मिन तर बने जाना है ग्रीस में कि पाम में पालते हैं, पर उक अदो मारा भीक। नुद्ट्स ना खिए। भाल में जाया सिए। भाल हमें का यह जाना है कि वजाना है यह पेस्ट बना जाएंगा औरSi मैश करते रहना है तक यह अच्छे से बन जाएंगा यह 10-15 मिनट लगें और आपको यह मैश होके अच्छा एक पेस्ट बन जाएगा आपने हलाते दूरे से बगाना है जब तक के हील रहा हम ढूना है और सौफ्ट हो रही है तो हम चलते हैं के इन कर देखे नमक एक और ने नमक बिचा लेना हैrim। कमप सब्सक्रणाइस नहीं हमाएं देखें जाले स्टेyes और अप्रोम प्रिल्खएें निआ संगुकर्णान पर झान प्रिक्षutan चाहर पुम्स को दोखें से लाले के सोफ़ार करें mm जब तक चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्स्राइब करते हैं वीडियो अची लगए को लायक करें दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें और मुझे प्रम दिखाएं गाले के तरफ पीस्ट हमने बना इसको जो तरफ बन्क इसमें आपने डाल देना है शूगर डालने के बात आपने इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स इसके अंदर मिक्स कर लेना है अच्छे से आप ये देखें शूगर इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो गई है अब आपने क्या करना है वन फोक अप जो ऑईल था वो आपने इसके अंदर डालना है सारा डालके अच्छे से मिक्स करना है कि जो ऑईल अलग हुआ नजर आ रहा है या अलग हुआ नजर ना आए और आपने हलके हाथों से सारी मिक्सिंग करनी है ज्यादा तेज नहीं करनी है ठीक है आप यह रबर स्पेशले से कर सकते हैं चम्मट से फोक से किसी बीजी से अब यह मैदा बेकिंग पावडर बेकिंग सोडा इनको चान के यूज करना है जितना अच्छा चानेंगे उतनी के एर इंक्लूड रोजाएगी और एर इंक्लूड होने से हमारा केक उतना ही सॉफ्ट बननेगा तो मैं यह सारा कुछ चानती हूं चानने के बाद हमने इसके इ एक ही डिर्क्शन में आपने मिक्स करना है क्लोक वाइज और अंदर की तरफ फिर गोल अंदर की तरफ हल्की हाथों से खुमाना और हार्ष नहीं होना है आपने बिल्कुल ही और एक जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर आपने जो नेक्स पैच था वह इसके इसके अंदर शामिल कर देना है यह दूसरा बैच के अंदर डाला इसको भी वैसे ही क्लोक वाइज मोशन में तर्मियान में वापिस लियाना है फिर क्लोक वाइज मोशन में तर्मियान में वापिस लियाना है इसके अंदर हमें अच्छे से मिक्स कर देना है ओवर मिक्सिंग तरने भी डियांट हेम इसके अग्यांता कर देख कर डालन सकांद हम हम बैटर सुना चला जा चाहिए अब भी प्र ili को सब्सक्राइब दालत है कि अधिकर घुल कर सकते हैं अधिकर, फ्रोन तरॉसरा इन इंड में हैằng दो रिस भया नियूदों लां रहा नियूदा और 20 में माध्य चान और के शौब करेंगेंगें खतिक करेंगें, और काउ मिक्सिंग स्पमाइबर का सेज में पारिश राहिए भरिर यूदों, शौना लाँ भी पालो पहना अवन भी बना सकते हैं लेकिन मैं देशके में टाया हूँ ताकि इसके बास नहीं बना ले रख दिया अब इसके ओपर हमने ये भी रख दिया लो टू मीजियम फ्रेम के अंदर 40 तो 45 मिनट तक हमने से बनाना है आफ्टर 45 मिनट देखें मैं ऐसे फोक से चेक करें हूँ सारे स क्रीम बनाई चीथी में उख सब्कारण अबना करें तो बीटर पेपर ने कर दाने के पाद हमने थंदा करने के दिए करेंगे और रूम टरपरिचर पर हम इसको ठंडा करेंगे करें के लिए मुझे मिल्क चाहिए 1 कप अप्र 1 टेबल स्पून और शकर 3 पॉन कर चाहिए 1 म कॉरन फ्लोर में थोड़ सा पाइड भी निटिए बहुत ऐसाओ जयों पाइब पुलिता फेरन चालते और कॉरु深 है टालना स्रस лиद काईग को काॉर्ल उलन पारश युदता है लम्स state बाइगा तक दाले चाल्व है जैसे थिक होना स्टार्ट हो जाए जोड़ा तिक नहीं करना कि अध्रिंड हो गहां मजीद थिक CH गहतason साइट से और अच्छे से पका है ताकि कौन फ्लो का जो कच्छा जायका है वो बिलकुल भी ना आए तो यह रडी होगी है तो हम थंडा कर लेंगे अब यह असंब्लिंग करते हैं तीनों चीज़े हैं यह जो है अलमंट्स हैं जिनको मैंने क्रश कर लिया डिजाइनिंग के ल बार बार करते हमने इसको नीचे लेकर आना है विस नॉर्मल से मैंने बिलकुल सिंपल रखा है ताकि आप सब इसे बना सकें और सब इंड़ाय कर सकें बहुत रिच होता है सब को बहुत पसंद आने वाला है जरूर बनाएगा जरूर बना के मुझे फीडबैक जरूर देना अब मैं क्या करूंगी अब मेरे पास चुक्रश आलमंट्स थे इनको मैंने इसके उपर अच्छे से डाल देना है और साइड्स पर कड़ाना जातर जारें मैंने सिफ उपर डाले थे और यह देखें जी इसकी फाइनल लुक यह इसको अब ठंडा करेंगे और ठंडा करने के इट्स सो अमेजिंग कट करके दिखा देती हूं यह देखें जी हमेंसे कट किया हाउस सो आफट इटेस हाउस सो आफट इटीस इसके जो अंदर से इसका टेस्ट था और कलर ओ माई गॉर बहुत अच्छा सबको बहुत अच्छा लगा और एक मतलब एक रिच केक चू होता ह हम कहें वो केक है आपने जरूर ट्राइक करना है और यह मैं करीब से दिखाती हूं ताकि आप जल्दी से ट्राइक करें और मुझे फीड़एक दें फीड़एक आपने महंदी एस्टाइडिक्स के पेज में देना है कमेंट सक्षिन में भी बता सकते हैं और साथ-साथ आपको नेक्स वीडियो में तब तक करें लाफिज